अगर आप में से कोई बच्चा डिरेक्ट ली यह वाली वीडियो देख रहा है तो उस बच्चे से मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि पहले वो बच्चा पार्ट नमबर वन की वीडियो को अच्छे से देखे आई अब हम डिसकस करते हैं हमारे आज का लेक्चर यानि की क्लेंडर तो कंसेप्ट फॉर में यह पता लगाएंगे कि किसी पर्टिकुलर का क्लेंडर कौन से यर के साथ मैच करता है और इसको पता लगाने के लिए हम यूज करते हैं और डेस के कंसेप्ट को और डेस के कंसेप्ट मैंने आपको पहले सिखा दिये हैं तो और डेस का मतलब होता है नमबर वो डेस को जब 7 से डिवाइड करते हैं जो रिमेंडर आता है तो अगर हमारा उसके अंदर 0 आ जाता है तो हमारा जो calendar होता है वो दुबारा से repeat कर जाता है ठीक है तो आप repetition of calendar के साथ में लिख लेंगे कि हम जो old days find करेंगे उन old days की value यहाँ पर 7 से completely divide होनी चाहिए जोंकि old days की value 0 तभी बनेगी जब number of days जो है वो 7 से completely divide होंगे तो देखो 2005 से 2011 तक आने के लिए किस तरह से question किया जाएगा सबसे पहले आपको यहाँ पर लिखना होगा 2005 का old day क्या है तो 2005 एक ordinary year है ordinary year का old day one होता है इसके बाद आएगा 2006 तो 2006 का जो old day है वो one होगा same to same 2007 का भी old day one होगा same to same 2008 का old day one नहीं होगा क्योंकि 2008 एक leap year है leap year में old day two होते हैं इसके बाद 2009 का अगर देखा जाए तो leap year one होगा 2010 का अगर हम देखें तो इसका भी leap year one होगा अब अगर आप यहाँ पर 2011 के old day को add कर दोगे तो इसका मतलब होगा कि आप 2012 की starting में पहुच गए अभी मैंने यहाँ पर 2010 का old day लिया है इसका मतलब मैं अभी इस time पर 2011 की starting पे हूँ तो अब आपको यहाँ पर इन सब चीजों को add करना है अगर यह old day seven के table पे divide हो गई तो हम हमारत 2005 और 2011 का calendar हो बहुत होगा तो आप चेक कर सकते हैं उपर का sum बनेगा 3 इन दो को plus करेंगे 5 और 2 प्लस करेंगे 7 तो 7 is completely divisible by 7 इसका मतलब यह है कि 2005 से लेकर 2011 के पीच के जितने भी ओड़े है वो जीरो है और मैंने आपको starting में यही बोला कि अगर है मेरी application of calendar का पता 0 होने चाहिए यह must condition है इसकी लेकिन हम जब paper में question करेंगे तो इस तरह से नहीं करेंगे कि 2005 का लिखे 6 का लिखे 7 का लिखे सब को press करके check करें हम लोग use करेंगे एक table का क्योंकि यह वाला topic हमारे paper में आएगा एक number का तो देखो table बनाने के लिए आपने मुझे यह बताओ कि हमारे calendar में कितने type के year होते हैं आप बोलेंगे सर जी हमारे calendar में total दो type के year होते हैं एक होता है leap year और एक होता है non leap year जिसको हम ordinary year भी बोलते हैं बहुत बढ़िया बात है अगर आपके paper में question आए और अगर वो leap year का हो तो leap year का जो calendar होता है वो total 28 साल बाद repeat करता है चुपचाप आप से given year में 28 plus कर देना अगर आपका question non leap year का आए तो आप इसको further two parts में divide कर देना सबसे पहले वाला पार्ट आपका यहां पर बनेगा leap year plus one leap year plus one यानि कि अगर वो साल ऐसा है जो leap year के जिस्ट बाद वाला है यानि कि मैं क्या आपको कहना चारहूं कि अगर 2008 leap year है और question में प पूछ जाएगी 2013 का calendar कौन से year में repeat करेगा तो यह वाला concept लगेगा बाकी के लिए other वाला concept लगेगा और इस other के अंदर leap year include नहीं रहेंगे अगर leap year plus one वाला concept है तो चुप चाप से आप लोग उसके अंदर 6 साल प्लस कर देना और अगर आपके पास यह other वाला concept है यानि कि न ना वो leap year है ना वो leap year plus one है कुछ और ही है तो आप लोग उसके अंदर चुप चाप से 11 साल प्लस कर देना ओके यह आप टेबल ध्यान रखना बहुत ही benefited टेबल है फटा फट से आप इस टेबल का screenshot लेलो फिर इस टोपिक के करेंगे question दोगो first question कह रहा है कि 2019 से बड़ा year बता हो जिसका calendar 2019 से ही match कर जाए तो आपको पहले पता लगाना है कि 2019 कौन सी category में fall कर रहा है तीन category मैंने आपको बताई है ली पियर ली पियर प्लस वन और अधर तो 2019 जो है वो अधर वाले में आएगा और क्योंकि यह अधर वाले में आ रहा है तो आप इसके अंदर 11 साल प्लस क करोगे तो आपके पास answer बन जाएगा 2030 यानि कि 2019 का calendar 2030 के calendar से हुब हुब सेम होगा अगर यह question आपके paper में एक नंबर में नहीं आया वैसे तो मैं 100% sure हूं कि यह वाला question एक नंबर में आएगा लेकिन अगर एक नंबर में नहीं आया तो जो मैंने आपको starting में बताया है आप चुपचाप से वैसे वाला concept यूज़ करना यानि कि आप अपने paper के अंदर इस तरह से लिख कर आएंगे चुपके से चोरी से आप यहां पर side पर find कर लेना कि 2019 पर 11 प्लस करेंगे तो 2030 आएगा 2030 को अगर मैं include कर दूंगा तो 2030 पर पहुँच जाओंगा यानि कि मुझे addition करन 14 जा है वो 7 से completely divide है यानि कि 2029 के आगे जो साल होगा वो 2019 से repeat करेगा तो 2029 से आगे वाला साल कौन सा होगा 2030 होगा तो अगर paper में question एक number से ज्यादा गाएगा तो आप इस तरह से कर देना यहां पर side पर चोरी से चुपचाप से value find कर लेना कि correct answer 2030 है उसके बाद table बना देना औ future आपका एक number भी deduct नहीं करेगा लेकिन क्योंकि मैं 100% sure हूं की paper में question एक number में ही आएगा तो मैं आने वाले question सारे फटा-फट तेजी में solve कर दूंगा ठीक है चलो मुझे फटा-फट से बतादो अब 2016 का calendar कौन से year से repeat करेगा तो 2016 की पहले category पता लगाओ 2016 एक leap year है तो leap year का calendar ह होता है वो टोटल 28 साल बाद repeat करता है तो आप इसके अंदर 28 साल प्लस कर दो आज प्लस 614 224 यानि की 2044 का calendar होगा वो 2016 के calendar से हूं मैच करेगा इसी तरह देखो 2006 तो आप लोग पहले ये बताओ कि जो 2006 है ये कौन से category का calendar है तो 2006 एक normal year है ना ही ये leap year है ना ही ये leap year के बाद आने वाला year है एक normal year है अधर वाली category है तो फटा फेट से इसके अंदर 11 प्लस कर दो और यहां पर आंसर लिख दो 2017 आप लोग अपने गूगल करके चक कर सकते हैं कि 2006 का calendar और 2017 का calendar हूब हूँ सेम है पिर देखो हमें बताना है कि 1990 का calendar कौन से year के साथ मैच होगा तो 1997 के बाद आता है 1996 एक leap year है तो इस case के अंदर आपको यहां पर add करना है प्लस 6 1997 में प्लस 6 करोगो तो आपके पास value बन जाएगी 2003 तो आप लोग अपने गूगल में चेक कर सकते हैं कि 1997 और 2003 का calendar हूब हूँ सेम है इसी तरह देखो हमें बताना है कि 2020 का calendar आने वाले कौन से year के साथ मैच करेगा तो सेम concept है 2020 एक leap year है और leap year जो है वो 28 साल बाद repeat होता है तो आप इसके अंदर 28 साल प्लस करोगो बैल्यू बन जाएगी 2048 यानि कि 2048 का calendar हूब हूँ सेम होगा 2020 के जैसा 2021 का calendar कौन से year के साथ सेम होगा तो ये वाला question मैं आपको देता हूँ homework आप मुझे comment करके बताईए फटा फट से कि 2021 का calendar कौन से year के साथ सेम होगा फिर देखे concept 5 में हम ये जानने की कोशिश करेंगी कि अगर हमें कोई particular date दे दी जाए तो उस date पर कौन सा day रहा होगा या उस date पर कौन सा day होगा जरा ये question पढ़ो आप 15 अगस्त 1947 को कौन सा day था हमें ये बताने अगला question देखो 2nd October 1869 को कौन सा day था हमें ये बताने अगला question देखो 15 April 2030 को कौन सा day होगा हमें ये बताने तो इन तीनों question को करने के लिए हमें छोटा सा concept सिखने पड़ेगा ध्यान से देखेगा तो देखो सबसे पहले आप लोग मुझे ये बताओ कि 100 years में total कितने leap years होते हैं मेरा question दुबारा थे सुनो 100 years में total कितने leap years होते हैं मैं आप इतना लिख देता हूँ मैंने आपसे question पूछा है कि 100 years में total कितने leap years होते हैं तो आप कहेंगे सर देखो 100 को 4 से डिवाइट कर दो तो टोटल 25 लीपियर्स होते हैं क्या आप सबका आंसर यही आ रहा है कि 100 इयर्स में टोटल 25 लीपियर्स होते हैं इसका मतलब आपने इस कोश्चन को इस तरह से करा कि जब कलेंडर की स्टार्टिंग हुई होगी जो सबसे पहले 4 लीपियर्स बनाओगा जो 4 साल होगा फिर इसके बाद 8 इसके बाद 12 इसके बाद 16 इसी तरह यह कहानी चलती रही होगी और जब यह कहानी चलती गई चलती गई लाश्ट में आया होगा 100 क्योंकि मैंने आप से 100 साल का पूछ है क्या से पता लगाते हैं तो 4 से डिवाइट करते हैं आप लोग कहेंगे नो सर एक सेंचुरी इयर को लीपियर पता लगाने के लिए हम इसको 400 से डिवाइट करते हैं तो क्या 100 है 400 से डिवाइड होगा एकदम सोच के ध्यान से अंसर दो तो ये बिल्कुल भी डिवाइड नहीं होगा इसका मतलब आपने जो यहां पे 25 लिखा हुआ है उसमें आपने 100 को इंक्लूड करें तो आपको इस 100 को वहां से हटाना पड़ेगा तो आप लोग ध्यान लिखते हैं 400 से और 100 जो है 400 से डिवाइड नहीं हो रहा तो 100 के अंदर टोटल 24 होते हैं इसके बाद आप मुझे बताओ कि 200 इयर्स में टोटल कितने होंगे जरा आंसर दो ध्यान से सोच समझ के आप कहेंगे सर यह तो बच्चे वाला कोशन हो गया हम 200 साल को लिख सकते हैं 100 प्लस में 100 बहुत बढ़िया यार तो अगर एक साल में 24 लीप यह हैं तो 200 साल में 24 प्लस में 24 लीप यह होंगे यानि की सर आप यहां पर लिख दो 48 लीप यह होंगे अरे वाय आप तो मेरा कंसेप्ट एकदम बढ़िया जैं समझ गए फिर आप मुझे बताओ कि टोटल 300 इ करने के लिए 100 प्लस प्लस सो कर देंगे तो 100 साल में 24 लिखेंगे 24 प्लस 24 प्लस 24 टोटल लाकि अपने पास आंसर बन जाएगा 72 लीप यह बोलो हाया ना बहुत बढ़िया फिर आम मुझे लास्ट फाइनल बताओ कि 400 सालों के अंदर कितने लीप होते हैं बच्चे गह रहे 100 सो ॉफ सो प्लस वलाकि tried करने दो भाइर तुम तो फटाफट बोल दे तो मुझे लिखना होता है तो देखो 78 यहां पर भी 25 आएगा यहां पर 29 आएगा यहां पर 24 आएगा तो प्लस करेंगे यानि गु घ्यान से सुनना हमने जब 100 साल के अंदर लीप एर फाइंट करा था तो हमें पता चलाता यह जो सोवा साल है यह 400 से डिवाइड नहीं होता तो हमने इसको वहां से रिमूफ करा हम जब 400 की वैल्यू बतानी है हमें जब 400 साल में लीप एर बताने है तो आप यहां पे चेक करो क्या 400 ज हमें इसको इंक्लूड करना पड़ेगा अभी के लिए जो 96 लीप एर है उसके अंदर यह 400 नहीं है तो आप यहां पर प्लस करेंगे एक और कौन से वाला हमने एक और प्लस करा है जो 400 यह वह वाला प्लस करा यानि कि 400 सालों में टोटल लीप एर कितने होते हैं 97 होते हैं क्य बता दिया है कि 100 यह के अंदर टोटल 24 लीप एर होते हैं और जो रिमेनिंग बचेंगे जानी कि 76 ओर डिनेरी एर होते हैं इसी तरह 200 सालों में टोटल 48 लीप एर होते हैं इसी तरह 300 सालों में टोटल 72 लीप एर होते हैं और रिमेनिंग बचे 228 ओर डिनेरी एर होते हैं 400 सालो की बात करें तो 400 सालो में Total 97 लीफ येर होते हैं और remaining वच्चे अपने पास 303 ओरडिनरी येर होते हैं तो यह डाटा आप ध्यान रखना एक नम्म दलका कोश्चन यहां से बन जाएगा कि 400 सालों में कितने ordinary year होते हैं तो 303, 300 सालों में कितने leap year होते हैं तो 72, 200 सालों में कितने ordinary year होते हैं तो 76 तो ये data आप ध्यान रखिएगा फटा फट से आप इसका screenshot ले लें आईए अब हम जानने की कोशिश करते हैं कि हमारे 100 years के अंदर total कितने odd days होते हैं तो मैंने आपको भी बताया कि 100 year के अंदर total 24 leap year है और remaining bach pellet non leap year है यानि की ordinary year है तो आप मुझे ये बता दो कि leap year के अंदर कितने odd day होते हैं और wykonम कितने odd day होते हैं तो leap year के अंदर दो ओड़े होते है और ordinary year के अंदर एक odd day होते हैं तो हम जब इसका ओडे फाइंट करेंगे तो एक लीप येर में दो ओडे होते हैं तो 24 लीप येर के लिए हमें multiply 2 करना है यानि कि 48 ओडे बन जाएंगे 24 लीप येर में प्लस करेंगे एक साल में एक ओडिनरी येर में एक ओडे होता है तो 76 के अंदर पता लगाने के लिए multiply करेंगे बन से तो value बनेगी 76 ओडे ये वाली जो लाइन मैंने लिखिया ये ओडे को रिप्रेजेंट कर रही है और जो ऊपर मैंने लाइन लिखिया ये 100 को रिप्रेजेंट कर रही है तो 48 प्लस में 76 फटा फट से यहां सेवन माइनस करेंगे फाइफ नोट करेंगे 477 जा 49 माइनस करेंगे रिमेंडर आएगा फाइफ यानि की 100 के अंदर हमारे पास टोटल फाइफ और दे होते हैं तो इसको हम एक अलग टेवल में नोट करते हैं यहां पे लिखेंगे सबसे पहले इयर्स और हम पता लगा रहे हैं कि इस चांदर कितने ओड डे रहते हैं तो मैंने आपको अभी एक्सपें करा कि 100 यह के अंदर टोटल five और इखें अलोट् हम देखते हैं टोटल 200 सालों में कितने ओर रहते हैं weit दोब इसRO सालों दोब करेंगे तो इसको डिवाइड करने पर अपना remainder आएगा 3 यानि कि हम यहाँ पर लिख देते हैं कि 200 सालों के अंदर 3 odd day होते हैं इसी तरह यहाँ पर पता लगाएंगे कि 300 सालों में कितने odd day होते हैं तो 300 सालों को ऐसे लिख देते हैं 100 plus में 100 plus में 100 आप मेरी बात ध्यान से सीखते जाओ एक सो साल में पांच ओड़े हैं, सो सालों में पांच ओड़े हैं, सो सालों में पांच ओड़े हैं, टोटल में लाके अपने पास वैल्यू आगई 15 ओड़े 300 सालों में 15 ओड़े होने चीएं क्योंकि 15 साथ से बड़ा नंबर है तो साथ से दुबारा डिवाइट करेंगे कि यहां पर हमारा remainder आ जाएगा 1, यानि कि यहां लिखेंगे जो 300 सालों की value है, 300 सालों के अंदर odd day कितने होते हैं, सिर्फ one odd day होता है, same to same दोस्तों, अगर हमें 400 सालों का पता लगाना है, तो 400 सालों को पहले आप two parts में divide करो, कैसे divide करेंगे, 97 leap year है और 303 normal years है, 97 leap year है, तो एक leap year में 2 odd day होते हैं, तो 97 में multiply 2 करके पता लग जागा कि कितने odd day होते हैं, तो 97 को जब 2 से multiply करेंगे, अपने पास value आएगी 194, 303 एक ordinary years को represent कर रहे हैं, तो एक ordinary year में 1 odd day होता है, तो 303 में into 1 odd day होगा, यानि कि total 303 odd day होंगे, इनको plus करेंगे, तो अपने पास answer बनेगा, यह 497 ठीक है, 400 सालों में odd day पता लगाने के लिए हमें 497 को 7 से divide करना पड़ेगा, तो इसको जब 7 से divide करेंगे, completely divisible है, completely divisible का मतलब है, हम यहां पर लिखेंगे, 400 सालों के अंदर 0 odd day होते हैं, सही है, completely divisible का मतलब 400 सालों के बाद 0 odd day होते हैं, तो यह हमारे लिए second table है, और यह हम के अंदर मैंने आपको सिखाया कि century year के अंदर 200 300 400 century years के अंदर कितने lift होते हैं कितने non-lean perrovated होते हैं अर्फ 59् धेए ended मैंने आपको यह सिखाया कि century years के अंदर कितने order होते हैंUh कैसे होते हैं 400 का concept अलग है बाकी 100 200 300 का concept अलग है तो सभी चीज़ों कर अपने में सेट कर लो calendar chapter important है अगर आपको concept नहीं आता होगा तो आप question नहीं कर पाओगे फिर देखे मैंने आपसे दो question put up करें है 2131 में कितने ओड़े हैं और 2131 सालों में कितने ओड़े हैं यहां पर फरक है एसका आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर मैंने यूज किया हुआ और यहां पर मैंने एस वर्ड नहीं यूज कर रहा हुआ इसका मतलब पहले वाला question पूछ रहा है कि उस particular year में कितने ओड़े हैं और second वाला question पूछ रहा है शुरू से लेकर शुरू वाद से लेकर 2131 में total odd day कितने हैं तो अगर हम फर्स्ट वाली की value बताना चाहें तो आप बस यह चक कर लोगी 31 यह जो लास्ट में 31 लिखवा है यह ली पियर यह नोन ली पियर है अगर वह एक नोन ली पियर है तो इसके अंदर सिर्फ एक ही ओड़े होगा सही है बात एक दम basic है वो second वाला question कह रहा है कि 2131 शुरू से लेकर 2131 तक के सारे सालों के अंदर बताओ कितने ओड़े हैं तो second question को करने के लिए हम use करेंगे table number 2 का ध्यान से सुनो table number 2 का यूस कैसे करेंगे तो हम यहाँ पर 2131 को सबसे पहले स्प्लेट करेंगे century year में century year में स्प्लेट करने का मतलब है आप यह देखो कि 2131 से जस्ट पहले कौन सा century year complete हुआ है 400 से completely divisible होता है तो 2131 सबसे पहले 2100 आएगा 2400 से डिवाइड नहीं होता 2000 आएगा 2400 से डिवाइड होता है तो आप इसको ऐसे लिख सकतो यहां पर यह बनेगा 2000 प्लस में 131 आएगा तो 131 को आप ऐसे लिख दो यह बन जाएगा 100 और प्लस में 31 ठीक है हमने इसको छोटे-छोटे टुकुड़ों में बाट दिया अब हम यह पता लगाएंगे कि इन छोटे-छोटे टुकुड़ों में कितने और दे हैं और इन सभी छोटे-छोटे टुक कि देखो 2000 जो हो 400 का multiple है और 400 में 0 ओडे होते हैं तो 2000 में भी 0 ओडे होंगे फिर हम पता लगाएंगे कि ओडे 100 सालों में कितने होते हैं तो मैंने आपको पहले ही calculation बता रखी है कि 100 सालों में total 5 ओडे होते हैं तो यहाँ पर लिखेंगे 5 इसी तरह हम यहाँ पर पता हैं और कितने इसके अंदर नोन लीप यह रहे हैं एल यानी की लीप एन एल यानी की नोन लीप तो 31 के लीप पता लगाने के लिए हमें 31 को डिवाइट करना पड़ेगा 4 से यह जाएगा 47 28 आपको इसके रिमेंटर से कोई दिना दिना नहीं है आपको यहाँ पर प्रोपर क पोश्ण्ट चाहिए पोशण है यहां पर 7 यानी की 31 के अंदर टोटल सावन लीप यह हैं और रिमेनिंग यानि की 249 लीप यह रहें मैंने आपको बताया था कि एक लीप एंदर दो ओड़े होते हैं तो 7 लीप एंदर टोटल अपने पास 7 लिप लाई 2 14 होंगे और 24 लोन लीप है हैं तो लोन लीप कियर में एक लिप होता है तो 24 में multiply 1 यानि की 24 ओडे होंगे तो आपको यह वाली calculation अपने यहाँ पर fair में लिखनी है तो हम इसको कैसे लिखेंगे 31 में 7 leap year है 1 leap year में 2 है तो 7 into में 2 total ओडे बनेंगे plus 24 non leap year है 1 non leap year में 1 ओडे होता है तो 24 को multiply कर देंगे 1 से ठीक है यह वाली calculation आपको यहाँ पर note करनी है direct और यह आएगी कैसे rough में करके आएगी तो 7 into 2 बनेगा 14 यह बनेगा 24 दोनों को plus करेंगे तो value आएगी अपने पास 38 अब 38 कभी भी odd day नहीं हो सकते तो हम इस 38 को दुबारा से 7 से divide करेंगे अपने money human में अलग से divide करना है यहाँ फिर आप side पे अलग से divide करके दिखा सकते हो तो 7, 5 जा 35 होता है 38 में से 35 जाएंगे तो 3 बचेंगे तो 31 में total 3 odd days है हमें अब total number of odd days पता लगाने है यहाँ पे लिखेंगे 21, 31 में कितने odd days बनेंगे भाई पहले 2000 के odd day add करो 0 फिर 100 के odd day add करो 5 फिर 31 years के odd day add करो 3 टोटल मिला कि आपके पास answer आएगा आठ यह अभी भी साथ से बड़ा नंबर है दुबारा साथ से divide कर दो तो आपके पास value आएगी 1 यानि कि 21, 31 years में total 21, 31 years में सिर्फ एक ही odd day होगा यह बाई चांस है कि हमारे first वाले और second वाले question का answer same आए लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता तो मेरे दोस्तो मेरी आप से हाथ जोड़कर request है कि concept number 5 को अच्छे जे सीख लेना second वाला question एकदम भैतरीन तरीके साब को करना आना चाहिए अगर नहीं करना आया तो भाई बहुत ज़्यादा गड़बड हो जएगी आप फिर comment में आके गाले लिखोगे करन सर को कुछ नहीं आता फालतू का पड़ा के चला गया ऐसा नहीं होना चाहिए मेरे दोस्त का आप इन सब चीजों को अच्छे से सीख लो प्रयास करो थोड़ा सा difficult जरूरा लेकिन easy है तो यह एक और example consider करते हैं ताकि यह वाला concept हमारे mind में छप जाए तो हम 21-31 की जगा पर लेते हैं 1985 वह इस 21-31 की जगा पर भी ले लेते हैं 1985 त तो 85 4 से divide नहीं होता यानि कि यह normal year है तो first वाले question का तो answer बन जाएगा there is only one old day लेकिन second वाले question को करने के लिए आपको पता लगाना पड़ेगा कि 1985 से पहले कौन सा century year ऐसा है जो 400 के table पे divide हो जाए तो हम जब इसको split करेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे 1985 equal to 1600 में फिर plus करेंगे 19 तक जाने के लिए 300 की जुरूरत पड़ेगी तो 300 और फिर 85 लाने के लिए 85 को plus पड़ करना पड़ेगा तो 85 तो हमारे पास बाइफर्गेशन बनेगा 1600 प्लस में 300 प्लस में 85 ठीक है फिर हम यह सब्सक्राइब करना पड़ेगा 85 में पता लगाना पड़ेगा कि कितने लीप हैं तो इसको 4 से डिवाइट करेंगे 4, 2, 8 चला जाएगा माइनस करने पर 5 आएगा फिर यहां पर 1 और यहां पर आएगा 4 लीचे रिमेंडर कुछ भी आए उपर 21 आगए यानि कि 21 लीप यह रहा है यहीं पर लिखेंगे इसक 85 के 2 parts बन जाएंगे इसके अंदर 21 लीप है 85 में से 21 माइनस करूंगा तो 64 नोन लीप है एक लीप के अंदर 2 ओड़े होते हैं तो 21 के अंदर 2 और 64 नोन लीप है एक नोन लीप के अंदर 1 ओड़े होता है तो 64 के अंदर 1 होगा तो हमें यह वाली calculation यहां पर लिखनी है तो य यह अपने पास आंसर देखो क्या बनेगा 42 बन जाएगा और प्लस में 64 इसको एड़ करेंगे तो 4 प्लस 2 6 और 6 प्लस 4 आगया आपने पास 10 106 हमारा आंसर हो नहीं सकता क्योंकि 7 से बहुत बड़ा नंबर है तो 106 को 7 से डिवाइड करो फटा-फट से ताकि हमारा की जगा पर हम यहां पर लिख सकते हैं वन हमने 106 को दुबारा 7 से डिवाइड करा तो हमारा एक्जक्ट आंसर आ गया वन तो यहां पर लिखेंगे कि 1985 के अंदर टोटल ओड डेस सबसे पहले 1600 में 0 फिर 300 में 1 और फिर 85 में 1 यानि कि टोटल 2 तो 1985 में टोटल दो और सिर्फ 1985 की बात करें तो 1 ओड डे है जैसा कि मैंने आपको फर्स्ट वाले एक्जांपल में कहा था कि उस वाले एक्जांपल में वाई आंसर सेम आ रहा है और आप इस वाले अग्जांपल में देख सकते हो कि आंसर डिफर आ रहा है तो कैलिकुलेशन को ध्यान से सीखना है और आपको मुझे कमेंट करके बताना है कि 1917 में टोटल कितने ओड़ डे होंगे आई अब हम करते हैं कंसप्ट 5 के कोशन देखी हमको बताना है कि 15 अगस्त 1947 को कौन सा डे था तो इस को करने के लिए हमने तक जो सब पढ़ा है वो सब कुछ इसके अंदर यूज़ करने हैं ध्यान से देखो पहले आप 15 अगस्त 1947 को टू पार्ट्स में डिवाइट करो कैसे ड इसके बाद आपको कहां तक की डेट चाहिए तो हमने इसको टू पार्ट्स में स्प्लिट करा एक तो हमने स्प्लिट करा 1946 कंप्लीट इयर्स हो चुके हैं और जो इयर कंटीन्यू है वो जनवरी से लेके 15 अगस्त तक है तो हम 1946 के ओट डे अलग निकालेंगे इन 15 अगस्त के ओट डे अलग निकालेंगे दोनों को मर्च करेंगे एड करेंगे जो आंसर होगा वह हमारा अंसर बन जाएगा तो देखो सबसे पहले 1946 को फटा फट सॉल्फ करेंगे मैंने आपको अभी अभी सिखाया कि 1946 तक जाने के लिए आपको पहले फाइंड करना है कि century year कौन सा है जो 400 से डिवाइड हो जाए तो वो बनेगा 1600 में प्लस करो 300 में प्लस करो 46 यहां पे लिखो 1600 के ओट डे कितने हैं तो 1600 के 0 ओट डे होते हैं 300 के ओट डे कितने हैं तो 300 का 1 ओट डे होता है बात आई 46 की तो 46 की कैल्कुलेशन होत लब है 11 से यानि कि हम लोग 46 को स्प्लिट कर सकते हैं 11 प्लस में कितना आएगा रिमेनिंग 35 आजाएगा 11 लीप यह हैं तो एक लीप यह में दो ओट डे होते हैं तो टोटल 22 ओट डे यहां पर आ गए 35 नोन लीप यह हैं मुल्टिप्लाय एक करेंगे तो टोटल ओड डे आ 30 का मतलब है आंसर कितना आगया यह संतावन 57 हमारा ओट डे होनी सकता तो इसको दुबारा से डिवाइट करेंगे 56 कंप्लीट डिवाइड होगा रिमेंटर बच जाएगा वन यानि कि अगर मैं बात करूं 1946 के ओड डे कितने हैं तो आपको एक तोई 300 वाला एक प्लस करना प कंप्लीट हो गई तो एक हमारा जनवरी कंप्लीट हो गया एक हमारा फ्रवरी कंप्लीट हो गया एक हमारा मार्च कंप्लीट हो गया एक मैं कंप्लीट हो गया है एक जून कंप्लीट हो गया जुलाई भी कंप्लीट हो गया अगस्त कंप्लीट नहीं हुआ अगस्त में सिरफ 15 अगस्त तक जाना है यह वाला मैंने आपको पहले concept पताया था वीडियो नंबर 1 में तो जनवरी के अंदर total 31 दिन होते हैं फरवरी क्योंकि 1947 नोन लीप यह है तो इसके अंदर 28 डेज होंगे March के अंदर 31 देज होंगे April के अंदर 30 डेज होंगे मही के अंदर 31 डेज होंगे June के अंदर 30 डेज होंगे जुलाई के अंदर 31 डेज होंगे और हमें 15 अगस्त तक जाना है तो यहाँ पे अदर करेंगे 15 इनको फटा-फट से एड करो कितना आएगा फटा-फट आपको करना है सोल फटा-फट करके बताओ कितना आएगा तो आपने इसको एड कर रहा होगा तो बैली बनी होगी 15 अगस्त तक का वो बनेगा यहाँ पे तीन ठीक है हमें दोनों को टोटल को मर्ज करना है तो यहाँ पे है दो यहाँ पे है तीन टोटल लागे आंसर बन गया पांच अब आप मुझे बताओ पांच में नंबर पे कौन सा हमारा वीक डे होता है तो मंडे टूजडे वेनस ड और गांजा यहाँ जैसे मैंने आपके सामने क्यलकूलेशन करी ह tsun感 अफेपर में इस तरह से कैल्कूलेशन मत करना बहुत ही भैरीन ऐपने द्रें पेपर में दोट करके आना सबसे पहले आप यहां पर में penётся करता हूं ताकि आश्चे से अगस्पैं represented folks 1947 हमने इंप को स्प्लिट करा 1946 complete year और पीरेड लेना है आपको जनुवरी से लेकर 15 अगस्ट तपका ब्लैक वाली कैल्कुलेशन सारी 1946 वाले इयर्स को दिखाती है तो 1946 वाले इयर्स को हमने स्प्लेट कर दिया 16300 और 46 में तोला सो में टोटल जीरो ओड़े होते हैं 300 में एक ओड़े होते हैं यह वाली कैल्कुलेशन मैंने आपको अभी सिखाई है फिर यह ब्लैक वाली की रफवक लिए रहां यहां पर साइट पर रफवक लिख लेना 46 में हमने पता लगाया लीग कितने हैं तो ग्यारा ग्यारा इ तो जनवरी के अंदर ही 30 दिन है इसी तरह हम टोटल वैल्यू फाइंड करी 227 आ गई उसके बाद जो ओड़े की वैल्यू थी वह अपने पास यहां पर तीन आ गई हमने फिर यहां पर लिखा टोटल ओड़े इस तिल 15 अगस्त 1947 तो इसका आंसर बना 5 दोनों को मर्च कर दि लगा अब इसके आगे आने वाले जो दूखो नंख करके नहीं दिखाऊंगा मतलब कि इस तरह से explain करके नहीं दिखाऊंगा क्या कहा हूँ यार मैं मेरे कहने का मतलब है कि इस तरह से जैसे पूरा पेज भरा हुआ है इस तरह से लिखूंगा नहीं फटा फट सोल्फ करके आपको आंसर बताऊंगा कि आंसर क्या है ठीक है तो लो देखो पैन कलर चेंज करते हैं ग्रीन तो नजरी नहीं आ रहा बिल्कुल भी सैकिंड कोशन है सैकिंड अक्टूबर 1969 को क्या था भोती सिंपल कोशन है पहले इसको स्प्लिट कर दो तो 1969 तो कंटीन्यू इयर है कंटीन्यू इयर से पहले कितने एयर कंटीन्यू ओगे तो 1868 एयर संप्लिट हो गए 1868 को आपको प्लिट करना है सैंचुरी इयर्स में सैंचुरी लीप यर्स में 400 के मिल्टिपल में यह बनेगा 1600 1200 के बाद आएगा 200 200 के बाद आएगा 68 1200 के अंदर 0 200 के बात करें तो फटा-फट से बताओ कितने ओड़े 200 के अंदर टोटल तीन ओड़े फटा-फट से यह वज़े टेबल देख लो आप आपको मैंने क्याल्कुलर्ट नहीं से खाई थी 200 के अंदर तीन ओड़े और बात आती है 68 की तो 68 को पहले आप फटा-फट से डिवाइट कोरो 4 से तो यह अपने कितने पर जाएगा यह 4 बंजा 4 माइनस करेंगे 2 ऊपर से उतारेंगे 8 17 पर जाएगा 28 नीचे कुछ भी आए हमें मतलब होता है इस वाले नंबर से 17 से तो आप यहां पर लिख दो कि 68 हमारा जो नंबर है एक तो 17 पर जाएगा इस 68 में से 17 माइनस करेंगे रिमेनिंग यहां पर आएंगे 51 सही है ना 8 में से 7 गए एक 6 में से एक गया 5 ठीक है 17 लीप यह रहे है 17 को 2 से मल्ठीप्लाइ करके टोटल और डे आएंगे यानी कि तो सद्रा इंड़ करेंगे 34- zupełnie डालेंगे एक त्रद समत्र स्था Orion सरबने पास fare कर रहा हुमा आज तो जो सहीस ता चार उन पांच 25 बन जाएगा ठीक है पिचासी को साथ से डिवाइट कर दो फटा-फट से ओट डे आ जाएंगे तो 7 बन जा 7 माइनस करेंगे 157 तूजा 14 ओट डे की वैल्यू आगई वन यानि कि इन 191989 1868 के अंदर हमारे कितने ओट डे हैं टोटल वन ओट डे है ठीक है तोरी वन नहीं है यह थ्री भी है तो 1 प्लस 3 टोटल मिला कि अपने पास 4 ओट डे है 1968 तक इसके बाद पता लगाएंगे कि इसके नंबर ओफ टोटल डे कितने बच गए जनवरी से लेगे एप्रेल के अंदर 30 डे माई की अंदर अपने पास 31 डे 31 डे जून के अंदर हम लेंगे 30 डे जुलाई भी पूरा कंप्लीट हो गया है जुलाई के 31 डे इसके बाद बारी आएगी अगस्त की अगस्त में भी 31 डे मुठी कंसेप्ट बताया था ना याद होना चाहिए आपको जितंबर के अंदर है टोटल 30 डे अक्टूबर पूरा कंप्लीट हुआ नहीं दो तारीक तक गए है तो अक्टूबर के यहाँ पर एड़ करेंगे 2 डे अब इन सभी डे इसको एड़ करो फटा फट तेजी में एकदम फटा फट तेजी में एकदम आप लोग एड़ करो मु आपने पास ओट डे आजए तो सेवन थ्रीजा ट्वंटी वन यहां पर त्री आएगा तैवन थ्रीजा ट्वंटीवन यहां पर आएगा 65 सो सेवन नाइन जा 63 अपना रिमेंडर आगया टू ठीक है वई यानि कि इस वाले कैल्टूलेशन के एक और इंग यह दो फ्राइडे छटे नंबर पर सैटरडे तो अपना आंसर कितना आ गया मेरे दोस्ट साटरडे आ गया यानि कि 2 अक्टूबर 1869 को कौन सा डे था सैटरडे था ठीक है कैल्कुलेशन फटाफट मैंने करिए आपको भी इसी तरह से फटाफट कैल्कुलेशन करनी है लेकिन प्र प्रेजेंटेशन की मिलेंगे इसी तरह से प्रेजेंटेशन करके आना आये कलेंडर का लास्ट कोशन करते हैं फ्यूचर डेट पर जाना है हमें 15 अप्रेल 2030 को बताना है कि कौन सा डे होगा तो इसको टू पार्ट्स में स्प्लिट करेंगे सबसे पहले यहां पे 2030 से पहले यह लिखेंगे 2029 और साथ में यहां पर लिखेंगे 15 अप्रेल तक का दिन हना ऐसी तो मैंने आपको सिखाया है 2029 की अगर हम बात करें तो आपको सेंचुरी इयर फाइंड करना है जो 400 से डिवाइड हो जाए तो 2000 का पता लगाएंगे और 29 का पता लगाएंगे ठीक है 2400 का पूरा मल्टीपल है जिरो और 29 का पता लगाने के लिए 29 को डिवाइड करेंगे 4 से तो 4728 चला जाएगा रिमेंडर कुछ भी आए हमें इस से मतलब होता है साथ आ गया जाने कि 29 में 7 लीप यह है और रिमेनिंग 20 कि इतने बचेंगे 20 बोलते हैं आप लोग विल्कुल भी 22 रिमेनिंग 22 नॉर्मल यर से हैं 7 लीप यह हैं एक लीप यह के अंदर दो और टे तो टोटल लागे 14 और टे 22 नॉर्मल यर से हैं मिल्टिपलाइवन कर दो यानि कि 22 दोनों को प्लस कर दो 4 प्लस 2 6 2 प्लस 1 3 तो यहां पर आ गया 36 36 हमारा ओट डे हो नहीं सकता यह पूरी क करके दिखाना मेरे भाई वहां पर ठीक है बाद में कहाना मत की करन सर्शोट शोट में कराके निकल लिए 36 के ओट डे फैंट करोगे तो 35 पूरा कंप्लेट डिवाइड होगा वैल्यू आएगी वन तो 2029 का जो ओट डे निकल क्या है वह बन निकल क्या अब अब अप्रेल त 30 परवरी बराबर चक करो 2030 जो है वो कौन से वाला देना है क्या 34 का मल्टिपल है नहीं है मल्टिपल नॉर्मल है तो नॉर्मल में 28 और यहां पर जन्वरी में 31 सबको एड करो फटा-फट तेजी में तो आठ और एक नो और एक दस और पांच 15 एक उपर चला गया एक दो एक से डिवाइट करें सेवन बंजा सैवन थर्टी फाइव फिर यह फाइश पर जाएगा पूरा थर्टी फाइव यानिकी जीरो तो एक सो पांच में जीरो ओट डे हैं टोटल ओडे की बात करें तो बन प्लेस जीरो करेंगे टोटल लाकर बन आएगा सबसे पहला वीक ओप द दोस्तों के साथ शेयर कर दो अगर आपको कोई डाउट है दिक्कत है तो आप वीडियो के कमेंट में अपना डाउट पूछ सकते हैं मैं डैफिनेटल आपका डाउट सोल्व करूंगा तो दिस इस तर टुडे सेशन उमीद करता हूं कि आपको एक चीज अच्छे जी समझा आप आया हूं आज के लिए इतना ही मिलेंगे नई वीडियो के अंदर तिल देन बाय बाय गुमनाइट टेक क्यार